हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं Leucocytes. ल्यूकोसाइट मतलब W B C, white blood cells के बारे में। आर बी सी पे हमने ब्लड कंपोजिशन, एरिथ्रोपोइसिस और ब्लड क्लॉटिंग हम देख चुके हैं। उसके बाद डब्ल्यूबीसी भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो Leucocytes क्या होते हैं, Leucocytes Wbcs क्या होते हैं? एक तरह से ये आर बी सी से नंबर्स में तो बहुत कम होते हैं। आर बी सी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स सबसे ज़्यादा आर बी सी होते हैं, उसके बाद प्लेटलेट्स होते हैं और सबसे कम होते हैं डब्ल्यूबीसी यानी Leucocytes होते हैं। ये कलरलेस होते हैं। आर बी सी जबकि ये क्या होते थे, कलर कलर्ड होते थे, रेड कलर के होते थे, लेकिन डब्ल्यूबीसी ये कलरलेस है। लेकिन हम इनको स्टेन करके इनको हम ऑब्जर्व करते हैं माइक्रोस्कोप में, ठीक है। तो ये अलग अलग स्टेन लेते हैं, neutrophil, eosinophil, ये भी हम डिस्कस करेंगे। और इनका जो मेन काम है, एक तरह से हमको, हमारी बॉडी को प्रोवाइड करते हैं इम्यूनिटी, और पैथोजेंस के अगेंस्ट ये फाइट करते हैं, कम्बैट करते हैं। तो ये एक तरह से ये हमारे लिए डिफेंस मैकेनिज्म प्ले करते हैं हमारी बॉडी में। जितने भी इन्फेक्शन होते हैं, जितने भी पैथोजेंस के एक्सपोजर होते हैं, उनसे ये डब्ल्यूबीसी ही फाइट करते हैं, ल्यूकोसाइट ही फाइट करते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी में, इनका रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो डब्ल्यूबीसी के डिस्कस करने के से हम करेंगे। डब्ल्यूबीसी दो तरह के होते हैं, व्हाइट ब्लड सेल दो तरह के होते हैं। इनको हम डिवाइड करें हैं Granular टाइप में और दूसरा टाइप है Agranular. Granular कहने का मतलब इनके साइटोप्लाज्म में ग्रैन्यूल्स होते हैं, इसलिए इनको Granular टाइप डब्ल्यूबीसी कहते हैं। इनके साइटोप्लाज्म में ग्रैन्यूल्स नहीं होते हैं, Granular नहीं दिखते हैं, इसलिए इनको हम Agranular Leucocytes कहते हैं। तो डब्ल्यूबीसी दो तरह के, Granular और Agranular. Granular को हम फर्दर डिवाइड करते हैं, तीन तरह के होते हैं ये, neutrophil, eosinophil और basophil. Neutrophil सबसे ज्यादा जो डब्ल्यूबीसी में सबसे ज्यादा जो मात्रा होती है, सबसे ज्यादा कंटेंट होता है नंबर्स, वो न्यूट्रोफिल्स का होता है। पैंसठ से सत्तर परसेंट neutrophil होते हैं और eosinophil two to four percent होते हैं, basophil पॉइंट फाइव परसेंट होते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं neutrophil क्या है। neutrophil तो जो Granular टाइप के हैं, इनके जो न्यूक्लियस होते हैं मल्टी लोब्ड होते हैं। तो जो neutrophil है, neutrophil में सबसे ज्यादा लोब्ड होते हैं। तो neutrophil में two to five lobed nucleus होते हैं, मल्टी लोब्ड है। मार्फो न्यूक्लियर इसीलिए कहते हैं क्योंकि मार्फो पॉलीमार्फो न्यूक्लियर यानी कि न्यूक्लियस से ज्यादा, एक से ज्यादा होते हैं, मल्टी लोब्ड होते हैं, ठीक है। इनके साइटोप्लाज्मिक ग्रैन्यूल्स होते हैं। इनके ग्रैन्यूल्स का मतलब ये होता है कि कोई ना कोई केमिकल्स ये स्टोर करके रखते हैं, ठीक है। तो neutrophil का मेन जो फंक्शन है वो है फैगोसाइटोसिस। ये एक तरह से ब्लड सर्कुलेट ब्लड सर्कुलेशन में तो होते ही हैं, ये अगर कोई टिश्यू में इन्फेक्शन हो जाता है तो वहां पे ये माइग्रेट कर जाते हैं। तो किस तरीके से, सपोज कर लीजिए कि ये टिश्यू है, यहाँ पे कोई इन्फेक्शन हो गया, तो ये ब्लड वेसल्स में होते हैं, ब्लड वेसल्स में, और ये ब्लड वेसल्स की जो इंडोथीलियल लेयर होती है उसी को ये एक तरह से ये इस तरीके से ये क्रॉस करके यहाँ पे आ जाते हैं टिश्यूज में। तो इस तरीके के माइग्रेशन को ब्लड सर्कुलेशन से जब किसी टिश्यू में इन्फेक्शन होता है तो टिश्यू में आ जाते हैं ये माइग्रेट होके, ब्लड सर्कुलेशन से ये माइग्रेट होके टिश्यूज में आ जाते हैं और वहां फिर जब पहुंच जाते हैं तो वो माइक्रोब्स को, जो भी पैथोजेंस हैं उनको ये किल करते हैं, उनको इनगल्फ करते हैं। इनका जो नेचर होता है स्यूडोपोडिया भी होता है, इस तरीके से स्यूडोपोडिया बनाते हैं और इस तरीके से ये माइक्रोब्स को इनगल्फ करते हैं। और ये माइक्रोब्स जब अंदर आ जाते हैं तो इनके ग्रैन्यूल्स में लाइसोसोम्स होते हैं और वो लाइसोसोम्स हाइड्रोलिटिक एंजाइम रिलीज करते हैं और उस माइक्रोब्स को एक तरह से डाइजेस्ट कर देते हैं लाइसोसोमल एंजाइम्स। तो ये जो ग्रैन्यूल्स हैं इनमें मोस्टली क्या होते हैं, वो ग्रैन्यूल्स किसके हैं, लाइसोसोम्स के हैं। वो हाइड्रोलिटिक एंजाइम स्टोर है। जब कोई माइक्रोब्स के संपर्क में आते हैं, ये एक्सपोजर होता है किसी माइक्रोब्स का, तो ये वो लाइसोसोम के थ्रू, हाइड्रोलिटिक एंजाइम के थ्रू उसको एक तरह से किल कर देते हैं, उसको डाइजेस्ट कर देते हैं। तो ये जो टिश्यूज है यहाँ पे जो फाइट, जो पस बनता है बाद में, जब कभी कभी देखते हैं जब घाव होता है तो पस बन जाता है, तो वो पस क्या चीज है, ये कुछ जो माइग्रेट होकर के आ गए न्यूट्रोफिल्स वो हैं, जो डेड सेल्स हैं वो डैमेज सेल्स वो हैं, और जो माइक्रोब्स जो किल कर दिए गए हैं, डैमेज कर दिए गए हैं वो है, उन सब का एक तरह से ये पस बन जाता है इन सबसे, ठीक है। तो न्यूट्रोफिल का काम होता है, जो ये माइग्रेशन हुआ तो इस प्रक्रिया को कहते हैं डायपेडेसिस। न्यूट्रोफिल का मेन काम है phagocytosis, first line defence mechanism है ये न्यूट्रोफिल करता है। Lymphocytes बाद में बनेंगे, पहले न्यूट्रोफिल्स ही माइग्रेट होकर उनको इनगल्फ करते हैं। तो फर्स्ट लाइन डिफेंस मैकेनिज्म कौन प्ले करता है, न्यूट्रोफिल, ठीक है। नेक्स्ट हमारा डब्ल्यूबीसी है eosinophil। eosinophil ये टू टू फोर परसेंट होते हैं और ये eosinophil इसलिए नाम पड़ा क्योंकि ये इओसिन रेड डाई से स्टेन्ड होते हैं, इनका साइटोप्लाज्म रेड कलर दिखेगा अगर हम इओसिन से इसको स्टेन करेंगे तो। और इनका जो न्यूक्लियस होता है वो दो लोब का होता है, टू ही लोब होते हैं इनके न्यूक्लियस में। न्यूट्रोफिल में दो से पांच होते थे, लेकिन इनमें टू लोब्स होते हैं। इनके जो ग्रैन्यूल्स हैं वो थोड़े कोर्स हो गए हैं, जो बड़े ग्रैन्यूल्स होंगे, और ये केमिकल्स रिलीज करते हैं, ये केमिकल्स रिलीज करते हैं। और ये स्पेशली जब ये नंबर में बढ़ जाते हैं, जब कोई एलर्जी हो जाती है बॉडी में, कहीं स्किन एलर्जी हो गई या किसी इन्फेक्शन के थ्रू या पैरासाइट, मेनली ये क्या जब नंबर्स बढ़ते हैं, ये इनका भी नेचर न्यूट्रोफिल जैसा फैगोसाइटोसिस है, लेकिन ये बड़े वॉर्म्स को के लिए है। ये एक तरह से जो पैरासाइट्स हैं, जो वॉर्म्स हैं, जब उनका इन्फेक्शन होता है तो उनके थ्रू तो ये eosinophil जो है ये नंबर्स में बढ़ जाते हैं। eosinophil जो है ये एलर्जीज में या किसी इन्फेक्शन में ये नंबर्स इनके बढ़ जाते हैं। इनका भी काम फैगोसाइटोसिस है, लेकिन फैगोसाइटोसिस नहीं अगर कर पाते हैं, ये लार्ज में होते हैं पैरासाइट्स वॉर्म्स, तो ये एक केमिकल रिलीज करते हैं, उस केमिकल के थ्रू उसको इन्फेक्शन को ये खत्म करते हैं।
और ये एक तरह से इन्फ्लेमेशन में भी कॉज करते हैं, क्योंकि ये जो केमिकल रिलीज करते हैं वो इन्फ्लेमेशन भी कॉज करता है। तो ये जो इन्फेक्शन, जो पैथोजेंस है उसको तो किल करते भी हैं, लेकिन बहुत साथ साथ में हमारी बॉडी में भी इन्फ्लेमेशन ये कॉज करते हैं, ठीक है। तो ये एक तरह से eosinophil एलर्जी में बढ़ जाते हैं, या फीवर में कोई है फीवर है तो उसमें ये बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा basophil. ये नंबर्स में बहुत कम होते हैं, कई बार जीरो टू फाइव परसेंट तक लिखा जाता है इनको। तो इनका जो न्यूक्लियस होता है इनमें टू टू थ्री लोब्स होते हैं। इनका जो है मोस्टली किडनी शेप्ड हो गए, और इनके जो ग्रेन्यूल्स हैं, जो साइटोप्लाज्म है, ये एक तरह से basophil मतलब बेसिक डाई, मिथाइलिन ब्लू होता है एक डाई, उससे स्टेन करते हैं और ये देखने में ब्लू से लगेंगे। ऐसे तो मैंने बताया नेचुरली कलरलेस है, लेकिन ये हम बेसिक डाई से जब हम कलर करेंगे, मिथाइलिन ब्लू से स्टेन करेंगे, तो इनका जो साइटोप्लाज्म है वो ब्लू ब्लूज दिखेगा। तो इनके जो साइटोप्लाज्म में जो ग्रेन्यूल्स हैं, जो बड़े ग्रेन्यूल्स हैं, उसमें जो मेन कंटेंट है उन ग्रेन्यूल्स में वो हिस्टामिन है। हिस्टामिन जो कि इन्फ्लेमेशन कॉज करता है एक तरह से। और जो हिपेरिन है, जो मेन कंटेंट इनका हिपेरिन है, एंटीकोएगुलेंट होते हैं, और इसी basophil में ये स्टोर होते हैं basophil. यही basophil जब माइग्रेट होकर के कहीं टिश्यूज में चले जाते हैं, जब तक ब्लड सर्कुलेशन में है तब तो ये basophil है, अगर ये माइग्रेट होकर किसी टिश्यूज में चले गए, ब्लड सर्कुलेशन से अगर टिश्यूज में चले गए, तो उनको वहां पे मास्ट सेल कहा गया। मास्ट सेल भी एक तरह से basophil जैसा वर्क करेगा। किसी एलर्जी में, किसी हे फीवर में या एलर्जन से कोई एक्सपोजर होता है तो ये basophil या मास्ट सेल रिलीज करते हैं हिस्टामिन, और वो केमिकल रिलीज करते हैं हिस्टामिन, जिससे कि वो उससे इन्फ्लेमेशन भी बढ़ता है हिस्टामिन से, और उससे ये एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन भी होता है। तो मोस्टली ये जो basophil हैं वो इनका जो मेन कंटेंट है एंटीकोएगुलेंट, हिपेरिन है, हिस्टामिन है, ठीक है, और basophil इनका जो टिश्यू वाला वर्जन है इनको मास्ट सेल कहते हैं। ये तो हो गया Granular टाइप का। अच्छा, इनका जो फॉर्मेशन है प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल, जो हमारे पेरेंट सेल्स है, हमने पढ़ा था एरिथ्रोपोइसिस में हीमोसाइटोब्लास्ट, वही हीमोसाइटोब्लास्ट ही सारे सेल्स का निर्माण करते हैं, सारे सेल्स का प्रोडक्शन करते हैं। तो उसमें से जो प्लूरीपोटेंट है, एक ब्रांच आती है माइलोब्लास्ट, वहां पे क्या बनता है, एरिथ्रोब्लास्ट बनता था, यहाँ पे बनाते हैं माइलोब्लास्ट, और ये माइलोब्लास्ट फिर neutrophil myocyte, eosinophil monocyte myocytes और basophil मायोसाइट्स, तीन मायोसाइट्स बनते हैं। फिर फर्दर वो मैच्योर होकर न्यूट्रोफिल्स, eosinophil और basophil बनते हैं। और वही जो हीमोसाइटोब्लास्ट है, एक तो माइलोब्लास्ट प्रोड्यूस किया, एक एरिथ्रोब्लास्ट वहां पे प्रोड्यूस करता था आर बी सी में, और दूसरा ये मोनोब्लास्ट भी प्रोड्यूस करते हैं लिम्फोब्लास्ट, और ये फिर मोनोब्लास्ट मोनोसाइट्स में कन्वर्ट हो जाता है, लिम्फोब्लास्ट Lymphocytes में कन्वर्ट हो जाता है। तो जो पेरेंट सेल्स हैं आर बी सी, डब्ल्यू बी सी या प्लेटलेट्स के, इन सब के पेरेंट सेल्स एक ही हैं, हीमोसाइटोब्लास्ट, प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल्स, उनकी भी ब्रांचेस जो है वो डिफ्रेंशिएट होती हैं, बाद में अलग अलग चली जाती हैं। एरिथ्रोब्लास्ट, माइलोब्लास्ट, मोनोब्लास्ट, लिम्फोब्लास्ट के थ्रू इनका प्रोडक्शन होता है, इनका फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट हमारा जो है डब्ल्यू बी सी है, Leucocytes का ये पार्ट है Agranular, यानी कि ये इनके साइटोप्लाज्म में कोई ग्रैन्यूल्स नहीं देखते, इनके जो न्यूक्लियस है वो सिंगल लोब्ड होते हैं और मोनोसाइट्स और Lymphocytes इनके जो परसेंटेज है मोस्टली, यानी न्यूट्रोफिल्स के बाद जो नंबर्स आता है वो Lymphocytes का होता है, पच्चीस परसेंट अप्रॉक्सीमेटली ये Lymphocytes होते हैं। ठीक है, इनके जो न्यूक्लियस होते हैं ये लार्ज होते हैं। तो इनमें सबसे पहले मोनोसाइट्स देखते हैं। मोनोसाइट्स मतलब सबसे लार्ज लार्जेस्ट सेल्स होते हैं। Leucocytes में सबसे बड़े सेल्स जो होते हैं वो मोनोसाइट्स होते हैं और ये ब्लड सर्कुलेशन में मोनोसाइट्स कहलाते हैं। लेकिन ये जब ब्लड सर्कुलेशन से किसी टिश्यूज में जाते हैं माइग्रेट होकर, तो वहां बन जाते हैं मैक्रोफाज। मैक्रोफाज यानी मोनोसाइट्स, ये दोनों का काम क्या है? इनगल्फिंग करना, फैगोसाइटोसिस करना, यानी जो माइक्रोब्स हैं, जो पैथोजेंस हैं, उनको इनगल्फ करना। तो हमने इसको पढ़ा हुआ है, मोनोसाइट्स जब माइग्रेट होकर मैक्रोफाज, जो कुफर सेल्स है वो एक तरह का मैक्रोफाज है, लंग सेल्स में जो मैक्रोफाज है, जो ब्रेन सेल्स में है वो एक तरह के मैक्रोफाज है। तो ये जो मैक्रोफाज है ये मोनोसाइट्स ही हैं, लेकिन ये माइग्रेट होकर टिश्यूज में पहुंच गए हैं और उनको कहा गया मैक्रोफाज। ये फिक्स टाइप के हो सकते हैं, यानी वहीं पे रहेंगे, स्टेशनरी जिस लोकेशन के लिए है, जैसे कुफर सेल्स लीवर के लिए ही है तो वो फिक्स्ड मैक्रोफाज कहते हैं। कुछ मैक्रोफाज ब्लड जो है वो माइग्रेट करते हैं एक आर्गन से दूसरे आर्गन और ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू ये भी माइग्रेट करते हैं, तो उनको हम कहते हैं मोबाइल मैक्रोफाज और एक है फिक्स्ड मैक्रोफाज। तो इन दोनों का काम, Monocyte और मैक्रोफाज का काम है फैगोसाइटोसिस करना, यानी कि फैगोसाइटोसिस का मतलब उनको इनगल्फ करना, उनको न्यूट्रलाइज करना, ठीक है। और ये भी डिफेंस मैकेनिज्म में एक तरह से बहुत इंपॉर्टेंट डिफेंस मैकेनिज्म प्ले करते हैं। लास्ट जो हमारा पार्ट है वो है Lymphocytes. Lymphocytes पहले स्मॉल होंगे फिर लार्ज होते हैं। इनका जो न्यूक्लियस है बहुत लार्जेस्ट एक तरह से कह सकते हैं, मोस्टली साइटोप्लाज्म पूरा ऑक्यूपाई कर लेते हैं, ऑलमोस्ट जो है एटी सेवेंटी परसेंट ये पूरा न्यूक्लियस जो है इनका ऑक्यूपाई कर लेता है। और ये लिम्फोसाइट भी दो तरह के होते हैं, टी लिम्फोसाइट जो इनका जो रेड बोन मैरो में ही ये बनते हैं, रेड बोन मैरो से ये ब्लड सर्कुलेशन में आते हैं और ब्लड सर्कुलेशन से जब ये थाइमस ग्लैंड में चले जाते हैं तो थाइमस ग्लैंड में ये मैच्योर होकर टी Lymphocytes बनते हैं, और जो ब्लड सर्कुलेशन में ही रह जाते हैं उनको हम बी Lymphocytes कहते हैं। तो दो दो तरह के Lymphocytes भी पढ़ेंगे, T lymphocyte, B lymphocyte. B lymphocytes further जो है मेमोरी सेल्स बनाते हैं और एंटीबॉडीज बनाते हैं। लिम्फोसाइट वैसे तो कहते हैं कि Leucocytes की जो लाइफ स्पेन होती है वो सिर्फ कुछ दिनों की होती है, एक दो दिनों की होती है। न्यूट्रोफिल तो हमारा सिक्स से नाइन आवर्स में ही ख़त्म हो जाता है। लेकिन जो Lymphocytes है, इनके जो मेमोरी सेल्स हैं वो कई सालों तक जो है एक तरह से रहते हैं बॉडी में मेमोरी सेल्स। लेकिन जो लिम्फोसाइट अगर बन गए हैं, जो एंटीबॉडीज बन जाते हैं वो तो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, लेकिन जो मेमोरी सेल्स हुए वो सालों तक चलते हैं। तो Leucocytes की अगर हम बात करें तो जनरली Leucocytes ये कुछ दिनों के ही, इनकी लाइफ स्पेन कुछ दिनों की होती है। जैसे आर बी सी की एक सौ बीस दिन होती है, तो वैसा इनका जो लाइफ स्पेन बहुत शॉर्ट होता है, बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट होता है। Lymphocytes का भी काम है हमारा T lymphocyte, T helper cells बनाते हैं। ये आगे फर्दर इम्यूनिटी में इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। जब हम इम्यून सिस्टम जब पढ़ते हैं तो वहाँ टी किलर सेल्स होते हैं, टी लिम्फो, यही टी हेल्पर सेल्स होते हैं, एक तरह से टी Lymphocytes के ही पार्ट होते हैं। वो हेल्पर सेल्स बी Lymphocytes को भी मैच्योर करते हैं, उनको एक्टिवेट करते हैं। तो बहुत सारा इनका जो ज़्यादा रोल है वो इम्यूनिटी में है। सेलुलर इम्यूनिटी और ह्यूमरल इम्यूनिटी टाइप का हम पढ़ेंगे ये Lymphocytes के। तो ये इतना WBC का जो जनरल स्ट्रक्चर है ये और जनरल फंक्शन है। न्यूट्रोफिल्स फैगोसाइटोसिस माइग्रेट करते हैं, डायबिटीज इनका है, eosinophil एलर्जी में बढ़ जाते हैं ये, बेसोफिल्स ये हिस्टामिन रिलीज करते हैं, और मोस्टली अस्थमा में ये बेसोफिल्स जो है अस्थमेटिक रिएक्शन में ये जो है एक तरह से basophil ये अस्थमा काज करते हैं। अगर ये basophil बढ़ गया है तो एक तरह से अस्थमा में इनका नंबर बढ़ जाता है। मोनोसाइट्स ये भी एक तरह के मैक्रोफाज है, फैगोसाइटोसिस इनका रिएक्शन है। Lymphocytes एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं और हेल्पर सेल्स प्रोड्यूस करते हैं, जो कि ओवरऑल हमारे बॉडी को ये पैथोजन से प्रोटेक्ट करते हैं। ठीक है, तो इतना जनरल फंक्शन जनरल चीज़ें इनके लिए हैं। नेक्स्ट क्लास में कुछ और डिस्कस करेंगे। Thank you very much.